नमस्कार, मैं राजकुमार कोरी, Sarvoch Darpan हिंदी न्यूज में आप सभी का स्वागत एवं अभिनंदन करता हूँ। आइए चलते हैं खबर की ओर। देवरिया जनपद के ब्लॉक गौरी बाजार क्षेत्र के अंतर्गत पूर्व माध्यमिक विद्यालय चंपापुर परसिया में बृहस्पतिवार की रात चोरों ने विद्यालय में से gas cylinder, ration, motor pump, बर्तन सहित तमाम चीज़ों को चुरा कर ले गए। आपको बता दें कि चंपापुर परसिया के पूर्व माध्यमिक विद्यालय में यह घटना आज दूसरी बार घटी है, लेकिन स्थानीय पुलिस कोई ध्यान नहीं दे रही है। इस घटना से शुक्रवार को विद्यालय के बच्चों को बिना भोजन किए ही रहना पड़ा। विद्यालय के बच्चों ने बताया, चोरी हो जाने के कारण हम सभी बच्चों को भूख लगने के बाद भी भोजन नहीं मिला, बल्कि सरजी द्वारा सभी बच्चों को बिस्किट का वितरण किया गया, जिसे खाकर हम बच्चों ने अपनी भूख मिटाया। वहीं ग्राम प्रधान दिनेश शर्मा ने बताया कि विद्यालय में लगातार चोरी की घटना दूसरी बार हुई है। पहली बार की घटना को पुलिस प्रशासन को अवगत कराया गया था, लेकिन पुलिस चोरों को पकड़ने में नाकाम। मीडिया से बात करते समय प्रधानाध्यापक ने बताया, विद्यालय में चोरी हो जाने की वजह से आज बच्चों को भोजन नहीं मिल पाया है। आज हमें बहुत दुख हो रहा है कि हमारे स्कूल के बच्चों को भोजन नहीं मिला। देवरिया से संवाददाता विनोद कुमार की खास रिपोर्ट।
मामला है आपके विद्यालय का?
मामला ये है कि दो बार चोरी हो चुका है हम लोग थाने पर एप्लीकेशन भी दिए नहीं कोई कार्रवाई आज तक नहीं हुई।
पहली बार चोरी कब हुआ?
पहली बार दस तारीख को हुआ दस पाँच को।
हम्म।
दूसरी बार आज, आज रात भी ग्यारह रात को हुआ है।
क्या क्या चोरी हुआ है?
आ, मोटर पंप चोरी हुआ है साथ में राशन चोरी हुआ और उसके बाद गैस सिलेंडर भी उठा लगे हैं सर। एक माइक था इसमें रखा गया था कुछ बर्तन भी था भी उठा लगे हैं।
कुछ पता चल रहा है कि कौन चोरी कर रहा है?
अब इसका पता ही नहीं चल रहा है पता नहीं चोर लग रहा है कहीं क्षेत्र के ही हैं। क्योंकि बगल के विद्यालय चंपापुर में भी इसी तरह पूरा पंखा उंखा उठा लगे गैस सिलेंडर ले गए मोटर पंप भी चला गया। उसके बगल में सिरसिया है उस विद्यालय पर दो बार टंकी उठा ले गए। अभी दस तारीख को एक बैटरी उठा ले गए सोलर का।
पुलिस को सूचना दी गई कि नहीं?
पुलिस सूचना दिया गया था।
आज आज।
आज अभी नहीं दिया गया उठाई नहीं फोनवा। आज कई बार फ़ोन लगा दिया उठाई नहीं रहा व्यस्त बता रहा है केवल।
हम्म। क्या नाम है सर आपका?
उपेंद्र सिंह।